हेलो फ्रेंड्स, आसमान में रंग बिरंगे चिड़ियों को उड़ता देख भला किसका मन आसमान में उड़ने को नहीं होता होगा। चिड़ियों का चहचहाना आखिर किसे पसंद नहीं। पक्षियों का होना आकाश का जिंदा होना है। सचमुच पक्षियों से ही आकाश है। दुनिया भर में हजारों तरह के पक्षियों की प्रजाति पाई जाती है। वर्तमान में कई पक्षी लुप्त हो चुके हैं और कई लुप्त होने के कगार पे हैं। तो चलिए आज के इस इंटरेस्टिंग सफ़र में जानते हैं कुछ पक्षियों के बारे में rochak tathay. फैक्ट नंबर फाइव, बोया पक्षी। यह एक ऐसा पक्षी है जो फिलीपींस में पाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस पक्षी को रात के अंधेरे से डर लगता है और यह हमेशा रोशनी में रहना पसंद करता है। इसीलिए यह अपने घोंसले में चारों तरफ से जुगनुओं को पकड़कर लटका देते हैं ताकि इसके घोंसले में हमेशा प्रकाश बना रहे। मतलब भाई, पक्षियों को भी अंधेरे से डर लगता है। फैक्ट नंबर फोर, कीवी पक्षी। एक ऐसा पक्षी जो सिर्फ और सिर्फ न्यूजीलैंड में ही पाया जाता है और यह वहाँ का राष्ट्रीय पक्षी भी है। यह एक ऐसा पक्षी है जिसके पंख नहीं होते। ये न उड़ने वाले पक्षियों में सबसे छोटा पक्षी है। कीवी पक्षी दुनिया के किसी भी चिड़ियाघर में नहीं पाया जाता क्योंकि न्यूजीलैंड के अलावा किसी और जगह की जलवायु इसके जीने के अनुकूल नहीं है। फैक्ट नंबर थ्री, हरियल पक्षी। यह पक्षी बहुत ही सुंदर होता है। यह भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है। हरियल पक्षी विश्व का ऐसा एकमात्र पक्षी है जो कभी जमीन पर पैर नहीं रखता है। यह पक्षी शाकाहारी होते हैं और सदाबहार वनों में पाए जाते हैं। हरियल पक्षी महाराष्ट्र का राजकीय पक्षी भी है। फैक्ट नंबर टू, दक्षिण अमेरिकी देशों में पाए जाने वाला ब्रिटन पक्षी दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी है जो बाघ की आवाज़ निकालता है। वैसे ये पक्षी बहुत शर्मीले होते हैं और अपना ज़्यादातर वक्त घास में छुपकर बिताते हैं। इस पक्षी की संख्या लगातार कम हो रही है, इसलिए यूरोप व अफ्रीकी देशों के पर्यावरण संघ ने इसे संकटग्रस्त पक्षियों की सूची में डाल दिया। फैक्ट नंबर वन, अब हम जानेंगे एक ऐसे रहस्यमय पक्षी के बारे में जिसे अगर कोई छू ले तो उस पक्षी की मौत हो जाती है। जी हाँ, सिर्फ छूने से ही मौत। हम बात कर रहे हैं टिटोनी पक्षी की। यह पक्षी बहुत ही संवेदनशील होता है, इतना कि अगर इसे कोई छू भी ले तो इसकी मौत हो जाती है। इसलिए अगर कभी आपको ये पक्षी दिखे तो इसे भूल कर भी हाथ न लगाए, वरना इनकी मौत हो सकती है।